दोस्तों, बहुत सारे लोगों की प्रॉब्लम होती है कि वो बेसन के लड्डू बनाते हैं तो लड्डू खाते समय लड्डू जो है ना वो तलुए में चिपकता है और टेस्ट भी लड्डू का अच्छा नहीं आता है। तो लड्डू बनाते समय कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट टिप्स होती हैं जिनको ध्यान में रखा जाता है। अगर आप उन सारी टिप्स को ध्यान में रख के लड्डू बनाएँगे तो बेसन के लड्डू बिल्कुल परफेक्ट बनेंगे, एकदम बाजार जैसे बनेंगे और हर किसी को घर में बहुत पसंद आएँगे। तो आज के इस वीडियो को आप एंड तक देखें क्योंकि बीच-बीच में मैं कुछ टिप्स बताऊँगी, तो उन्हीं टिप्स को आप भी फॉलो कीजिए और बनाइए स्वादिष्ट बेसन के लड्डू। तो चलिए साथ में मिलके बेसन के लड्डुओं को बनाना शुरू कर लेते हैं। बेसन के लड्डू बनाने के लिए ये मैंने यहाँ पर 500 ग्राम बेसन लिया है। मैं ज़्यादा क्वांटिटी में लड्डू बना रही हूँ क्योंकि मेरे घर में सबको लड्डू बहुत पसंद है, इसलिए ज़्यादा बना के रखती हूँ। तो ये मैंने 500 ग्राम बाजार का पिसा हुआ बेसन लिया है। जो मार्केट में हलवाई लड्डू बनाते हैं वो नॉर्मल क्या करते हैं, दरदरा मोटा पिसा हुआ बेसन का इस्तेमाल करते हैं, पर अभी हम लोगों को तो मोटा पिसा बेसन नहीं मिलता है। तो उसके लिए मैं क्या करती हूँ, एक ऐसी चीज़ का इस्तेमाल करती हूँ जिसकी मदद से मैं बिल्कुल बाजार के halwai wale laddu बनाती हूँ। तो आप वीडियो को स्किप ना करें, लास्ट तक देखें कि मैं ऐसी क्या चीज़ इसमें डालती हूँ कि लड्डू बिल्कुल हलवाई के जैसे बनते हैं। तो चलिए चलते हैं गैस की तरफ और इस बेसन को ले चलते हैं। तो लड्डू बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ये एकदम मोटे तले वाली कढ़ाई ली है। तो जब भी आप लड्डू बनाएं बेसन के, तो जो आप बर्तन इस्तेमाल करें वो ध्यान रखें कि मोटे तले का हो। इससे क्या होगा कि जब आप बेसन को भूनेंगे तो जो बेसन है वो तली में चिपकेगा नहीं और जलेगा नहीं। तो आप मोटे बर्तन का ही इस्तेमाल करें और अगर आपके पास मोटा बर्तन ना हो तो कोई बात नहीं, आप पतले बर्तन में भी लड्डू बना सकते हैं, पर उसमें क्या होगा कि आपको थोड़ी मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी, लगातार चलाना पड़ेगा। अब यहाँ पर मेजरमेंट की बात आती है तो मैंने ये 500 ग्राम बेसन लिया है, तो उसके लिए मैं जो घी इस्तेमाल करूंगी वो इस कप के माप से डालूंगी। यहाँ पर ये मेरा चाय वाला कप है, जो रोजमर्रा में मैं चाय पीती हूँ वही कप मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। ये 3 कप देसी घी मैंने इसमें डाला है और अगर आप ग्राम के हिसाब से देखेंगे तो ये 250 एम एल यानी 250 ग्राम देसी घी मैंने इस्तेमाल किया है। और घी में ये मैं बेसन डाल देती हूँ।
तो बेसन डालने के बाद सबसे पहले हमें यहाँ पर बेसन को घी में अच्छे से मिलाते हुए मिक्स कर लेना है। जैसे ही बेसन अच्छे से मिक्स हो जाएगा उसके बाद इसको हम अच्छे से चलाते हुए भूनेंगे। लगातार नहीं चलाना है, बस बीच-बीच में चलाते रहना है जिससे कि बेसन तली में नीचे ना लगे और जले ना।
तो हम ऐसे चलाते रहेंगे और चलाते हुए ही बेसन को अच्छे से भूनेंगे। यहाँ पर ये जो मेरा स्टील का स्पैचुला है अच्छे से काम नहीं कर रहा है तो मैं इसको चेंज कर लेती हूँ और ये मैंने लकड़ी का स्पैचुला ले लिया है।
तो अभी आपको यहाँ पर बेसन थोड़ा सा टाइट दिख रहा है, यानी कि ठीक दिख रहा है। जैसे जैसे ये भुनेगा अपने आप ही ये लूज होता जाएगा। तो अब हम इसको ऐसे बीच बीच में चलाएंगे और चलाते हुए अच्छे से भूनेंगे।
ये देखिए, अभी बेसन को भूनते भूनते पाँच मिनट हुए हैं और पाँच मिनट में ही ये हल्का सा लूज़ हो गया है। तो बस ऐसे ही लो फ्लेम पे ही बेसन को हमें अच्छे से भूनना है। बेसन को लो फ्लेम पे भुनते भुनते 20 से 25 मिनट हो गए हैं। टेक्सचर भी एकदम परफेक्ट आ गया है और इसका जो कलर है वो भी परफेक्ट आ गया है और इसमें से भुनने की बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। बस इसको निकाल कर परात में रख दूंगी और कर लूँगी रूम टेम्परेचर पे ठंडा। ठंडा होने के बाद इसका आप कलर देखेंगे कितना बढ़िया आ गया है। ये देखिए, एकदम हो गया है ना ब्राउन ब्राउन सा। अब मैं इसमें डाल देती हूँ 500 ग्राम प्लस एक कप के करीब बूरा। जी हाँ दोस्तों, मैं जो है ना बेसन के लड्डू बनाने के लिए बूरे का ही इस्तेमाल करती हूँ। बूरा डालने से ही जो लड्डू है बिल्कुल हलवाई के जैसे बनते हैं। अगर आप पिसी हुई चीनी का इस्तेमाल करेंगे तो लड्डू उतने ज़्यादा दानेदार नहीं बनेंगे। तो बस यही मेरा स्पेशल इंग्रेडिएंट है जो कि मैं हमेशा ही बेसन के लड्डू बनाने में इस्तेमाल करती हूँ। अच्छे से यहाँ पर ये मिल गया है और एकदम दानेदार हो गया है। तो अब हम दबाते हुए ऐसे लड्डू बनाएंगे। साइज़ आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं, जैसे बड़े छोटे लड्डू बनाने हैं वैसे आप लड्डू बना सकते हैं। ये देखिए, एक मैंने लड्डू आपको बना के दिखा दिया है। तो बस इसी तरीके से मैं और लड्डू बना लेती हूँ। बेसन यहाँ पर ज़्यादा है तो मैं खड़े होकर नहीं बना पा रही हूँ, इसलिए मैं बैठ गई हूँ। बैठते ही मैं सारे लड्डू बना के रख लेती हूँ। ये हमारे बेसन के लड्डू बन गए हैं। तो आधा किलो बेसन में लगभग डेढ़ किलो लड्डू बन के तैयार हुए हैं। पहले मैं कान्हा जी को भोग लगा देती हूँ, उसके बाद इन लड्डुओं को रख दूंगी एक एयरटाइट कंटेनर में। आइडिया आज का पसंद आए तो कमेंट करके बताना। आप भी Diwali पे लड्डुओं को ज़रूर बनाना। मिलेंगे अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।